तेलंगाना की गवणनर तमिल साई सम्दर राजन जी केंद्रिय मंत्री परशत के मेरे साथ ही जी किसंडेडी जी तेलंगाना सरकार के मंत्री कोंडा सुरेखा जी के वैंकाट रेडी जी संसद में मेरे साथ ही डॉक्टर के लक्ष्मन जी अन्य सभी महानुभाव देवी और साजन संगा रेडी प्रजालकुन नमस्कार बीते दस वरसों से केंद्र सरकार तेलंगाना को विकास की नई उचायों पर ले जाने के लिए निरंतर काम कर रही है इसी अभियान के तहट आज मैं लगाता दूसरे दिन आप सब के बीच तेलंगना में हूँ कल आदिलाबाद से मैंने तेलंगना और देश के लिए करीब 56,000 करोड रुपिय के डेवलप्मेंट प्रोजेक्ट शुरू किये आज मुझे संगा रेडी से करीब 7,000 7,000 करोड रुपिय की परियोजनाओं का लोकारपण और सिलान्यास का अउसर मिला है इनमें हाइवेच, जेल वेच और एरवेच से जुड़े आधुनिक इंफरस्ट्रक्टर के काम भी है इनमें पेट्रोलियम से जुड़े प्रोजेक्ट भी है कल भी जिन विकास कारियों का लाप तेलंगना को मिला था वो उर्जा और परियाबरन से लेकर इन्फरस्ट्रक्टर तक अलगरक शेत्रों से जुड़े थे मैं इसी भावना पर चलता हूँ राज्य के विकास से देश का विकास यही हमारे काम करने का तरीका है और इसी संकल्प के साथ केंद्र सरकार तेलंगना की भी सेवा कर रही है मैं आज इस अवसर पर आप सब को और सभी तेलंगना वास्यों को विकास के इन सारे कामों के लिए बहुत बदाई देता हूँ साथियों आज तेलंगना को अवियेशन सेक्टर में एक बहुत बड़ा उपहार मिला है हाइदराबाद के बेगम पेट एरपोर्ट पर सिविल एवियेशन जीसर्च और नैशन यानि कारों की स्थापनाटी गई है यह अपने तरह का देश का पहला एवियेशन सेंटर होगा जो ऐसे आधुनिक स्टैंडर्स पर बना है इस सेंटर से हाइदराबाद और तेलंगना को एक नई पहचान बिलेगी इस से तेलंगना की युवाहों के लिए एवियेशन सेक्टर में नई उडान के रास्ते खुलेंगे इससे देश में एवियेशन स्टार्टर्स को रीसर्क और स्किल डेवलोप्मेंट के लिए एक प्रेट्वम बिलेगा मजबुत धरातल मेरी की आज भारत में जिस तरह एवियेशन सेक्टर नए रिकॉर्ड बना रहा है जिस तरह पिछले दस वरसों में देश के एरपोर्ट के संग्या दो गुनी हुई है जिस तरह इस सेक्टर में रोजगार के नए आउसर बन रहे है इन सभी संभावनाओं के विस्तार में हाईराबाद का ये आधुनिक संस्तान एहम भूमी का नभाएगा साथियों आज 140 करोड देशवासी विक्सित भारत के निर्माण के लिए संकल्प बद्द है और विक्सित भारत के लिए आधुनिक इंफ्रस्ट्रक्टर का होना उतना ही जरूरी है इसलिए इस साल के बजेट में हमने इंफ्रस्ट्रक्टर के लिए 11 लाग करोड रुप्य दिये है हमारा प्रयास है कि तेलंगना को इसका जादा से जादा लाब मिले आजिंदोर, हैदराबाद, एकनोमिक कोरिडोर के एक महत्पपन हिस्से के रुप्य नेशनल हाइवे का विस्तार हुआ है कंडी, रामसन पलई इस खंड को लोगों की सेवा के लिए समर्पित किया गया है इसी तरह मर्याल गुड़ा कोडार इस खंड का भी को भी पुरा किया गया है इसे तेलंगाना और आंदर प्रदेश के बीश लोगों को आने जाने की सुविदा होगी इससे सिमेंट और कृषी से जुड़े उद्योगों को भी फाइदा होगा आज यहां संगा रेडी से मादिना गुड़ा को जोडने वाले नेशनल हाइवे के भी आधार सिला रखी गई है जब यह पूरा होगा तो तेलंगाना, करनाटका और महराश्टर के बीच कनेक्टिविटी और बहतर हो जाएगी तेरा सो करोड की लागत वाले इस प्रोजेक्ट से पूरे छेत्र के आर्थिक विकास को गति मिलेगी साथियों तेलंगाना को दक्षीन भारत को गेटवे कहा जाता है तेलंगाना में रेल्स विधाओं को बहतर बनाने के लिए इलेक्टिफिकेशन और दोहरी करान का काम भी तेज गति से हो रहा है सनतनगर मौला अली रूट पर दोहरी करान और इलेक्टिफिकेशन के साथ छे नए स्टेशन भी बनाए गए आज यहां से गट केसर लिंगम अपढली के बीच MMTS ट्रेन सर्विस को भी हरी जंडी दिखाई गई है इसके सुरू होने से अब हैदराबाद और सिकंदराबाद के कई और इलाके आपसका कनेक्ट हो जाएंगे इसे दोनों सहरों के बीच ट्रेन यात्रियों को बहुत सुविदा होगी साथियों आज मुझे पाराद विभादराबाद पाइपलाइन प्रोजेक को भी देश को समर्पित करने का सुवभागी मेरा है इसके द्वारा कम खर्चम है सुरक्षित करीके से पैट्रोलियम उत्पादों को ले जाने की सुविदा मिलेगी ये प्रोजेक सस्टेनेबल डवलप्मेंट के हमारे संकल्प को मजबूती देगा आने वाले समय में विभ्षित तेलंगना से विभ्षित भारत इस अभियान को हम और गति देगे साथो ये छोटा सा सरकारी कारकम यहां पूर्ण हो रहा है मैं अभी पास में ही जनता जनादन के बीच जाऊंगा वहाँ भी लोग बहुत कुछ इन विश्व में सुनना चाहते हैं मैं कुछ बाते विस्तार से वहाँ पर अभी दस मिट के बाद जन सभा में रखूंगा लेकिन अभी के लिए इतना ही और आप सभी को मेरी दरब से बहुत बहुत सुपकार नाए धन्यवाद दक्षीन भारत मुखद्वारवीन कलंगान अबुरुद्धि वल्ले देश अबुरुद्धि यकड़े इन राष्ण अबुरुद्धि चेनते राज्यों अबुरुद्धि चेनते चेपिन गोरुनेले लेना पुरुद्धि